1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 23 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figure चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी अउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा stock तेजी से रिकवर भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को एक लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद एक जानिवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण्ट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपे निफ्टी 50 शेर्स में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन निफ्टी 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण निफ्टी फिफ्टी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है निफ्टी में एप्रिसेशन ज्यादा हुआ है इसलिए फर्स्ट पॉइंट निफ्टी ने जीत लिया है सेकंड पॉइंट शेयर ने जीता थर्ड पॉइंट निफ्टी ने जीता ओवर्राल निफ्टी जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने एट परसंट इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वैल्यू हो गई होती एवडी के एट परसंट के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया यह शेयर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करे ये स्टोक में इन्वेस्ट करे निफ्टी 50 स्टोक में इन्वेस्ट करे या FD में इन्वेस्ट करे ये शेर के और निफ्टी के annualized return percentage हमने देखे हैं वही return percentage अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा झाल झाल Thank you!